बिस्मिल्ला रोहमान रोहीम असलाम अलेकुम मेरा नाम मुबशीर रह्मद तो बेटा आज हम वेक्टर्स एन एक्विलिब्रियम चैप्टर नमबर टू लेक्चर नमबर सेवन स्टार्ड करेंगे रेजूलूशन ओफ वेक्टर तो यह बड़ा एहम टोपिक है इसको ना आप को ढ़िए को इच्छे तरीके समझाएगा उमीर करते हैं कि आमने पीछे वाली सारी définition को एच्छे तरीके से समझा होगा तो जी बेटा स्टार्ड करते हैं जी आज का लेक्चर तो जी बेटा लेक्चर का नाम एजी resolution of a vector अब resolution का मतलब कहा है इसकी तरह definition को आप गोर से कहते हैं तोड़ना सप्लीट मीन तोड़ना या किसी चीज को ना हम दो इसों में तक्सीम करते हैं दप परोसेस ओफ सप्लीटिंग ओफ वैक्टर इंटू किसी वैक्टर को दो या दो से ज्यादा पार्स में तक्सीम करने के को तोड़ने के अमल को कहते हैं नहीं समझाई तो डियाग्राम पहले आप समझे फिर आपको यह सारी समझ आईगी तरह गोर कीजिएगा बेटा यह एक्स एक्सीद और यह है यह औरीजन ओ स्टैंस फार ओरीजन अब यह मेरे पास एक वैक्टर है जिसको मैं ओ पी का नाम दे ओ पी वैक्टर है जिसको हमने वैक्टर ए का नाम दी है ओ पी लाइन है जिसको वैक्टर ए का नाम दी है याद रिखेंगे बेटा यह जो एक्स एक्सीद और या एक्सीद है यह आपस में 90 डिग्री पे हैं और मैंने आपको बताया हुए है कि जब दो चीज़ें आपस में 90 डिगरी के एंगल पर हो ना तो उनका जो resultant होता है मैंने parallelogram में समझाया आपको पहले दूसरे lecture में तो जो उनका resultant है ना बेटा वो vector के अगर ये 90 डिगरी है ना तो वो 45 डिगरी से निकलेगा यानि कि उनके angle के half से तो ये जो x-axis और y-axis आपस में 90 डिगरी का angle बना रहे है तो इनके half से ना 45 डिगरी से एक vector निकलेगा जिसको मैंने vector a का नाम दिया अब हमने इसको क्या करना है हमने इसको resolve करना है तो क्या करेंगे हम vector a के head से vector a के head से perpendicular draw करेंगे किसके ओपर on x-axis on x-axis और vector a के head से perpendicular draw करेंगे on y-axis और मैंने आपको angle का भी बेटा बताया हूना angle अगर कोई vector है ना 2D plane में तो वह vector angle बनाएगा this angle is called theta और वो हमेशा positive x-axis से होगा और anti-clockwise direction में ये arrow का sign भी आपने गोर से देखना है ठीक हो गया अब ये vector a बना लिया angle बना लिया x-axis y-axis अब इसको दो इसों में कैसे तक्सीम करना है क्योंकि ये 2D है ना बेटा अब ज़रा गोर कीज़ेगा ये जो vector a है ना इसका x-axis पे x component बनेगा और y-axis पे y component बनेगा तो ज़रा देखें ये vector a का x component तो मैं क्या लिकूंगा a x इसको पर arrow डाल दूँगा और ये vector a का y component ये क्या बनेगा a y इसको पर arrow डाल दूँगा अब ज़रा गोर कीज़ेगा कुछ किताब होगे ना कुछ books में ये vector a x के जगा पे पता किया लिखा हुगा बच्चे confused हो जाते a x i cap और इधर a y के साथ मैं ब्रेगन में लिख देता हूँ a y j cap तो ये दोनों तरीके ही ठीक है बेटा लेकिन आपको ज़रा गोर से सुनिएगा ये जो a x है ना ये magnitude को जाहर करता है vector a की length on x axis बात समभे रहें a x ये magnitude है vector a की on x axis i cap आपको याद है मैंने आपको बताया हूँ x y z i j k बेटा x axis पर direction को जाहर करने के लिए कौन सा unit vector था i y axis पर j और z axis पर k अब ये vector a का x component है a x और साथ में क्या लिख दिया हमने i i cap का मतलब है unit vector मतलब ये हमेशा x axis पर होगा और vector a का a y और साथ में j cap मतलब ये y axis में या तो आप ये लिखने हैं ये देखें मैंने bracket में लिखा इसको आप दोनों तरीकों से लिख सकते हैं a x magnitude और साथ में unit vector बास समय रहे हैं ना तो ये magnitude और unit vector मिलके क्याव ना देंगे a x के ओपर आप arrow भी डाल सकते हैं तो बेशाक इस तरह लिखने बेशाक किस तरह लिखने दोनों तरीका कार ही ठीक है आगे चलते हैं जी बेटा आपको याद है अब ये देदा गोर से देखीएगा ये a vector a के दो components हमने कर लिए a x और a y इसको मैं थोड़ा सा show करता हूँ ये vector a का x component है ऐसी है ना ये arrow का sign और ये vector a का y component है this is a y ये a x आ गया और ये a y ठीक है अब जड़ा definition पर दुबारा है the process of splitting of a vector बेटा हमने ऐसी किया ना हमने इस vector को split किया तोड़ा है into 2 a x a y 2 अगर 3 d होता तो 3 होते ये 2 d है ना एक vector को 2 या 2 से ज्यादा हिस्सों में तोड़ने के अमल को तक्सीम करने के अमल को resolution of a vector कहते है इस अमल को अब आगे हैं जी component of a vector के next definition पे the effective value of a vector in a given direction effective कहते है पूर असर यानि कि जिसका कोई असर भी हो the effective value of a vector vector की ये जो x component x axis पे जो है ना एक्स इसको कहेंगे हम effective value the effective value of a vector किसी vector की जो effect करने वाली value है जिसका effect भी हो in a given direction किसी खास direction में अगर x axis में होगा तो ax i अगर y में होगा तो ay j तो किसी खास direction में जो vector का ax है ना तो इसको ax को component हम कहेंगे कि वेक्टर a का हिस्सा है बेटा next आजए rectangular rectangular का मतलब है 90 degree 90 degree rect का मतलब है right और angular का लफज किसे निकला angle से तो right angle mean 90 degree मैंने आपको समझाया हुआ है ये right angle 90 degree अब पहले हमने components of a vector पढ़ें अब हम पढ़ेंगे rectangular the components of a vector which are perpendicular to each other perpendicular का मतलब के 90 degree तो किसी vector के ऐसे components जो आपस में कितना angle बनाते हो 90 degree perpendicular to each other एक दूसरे के साथ तो उन components को हम क्या कहेंगे rectangular components जिस तरह इदर आजे अब देखें ना vector a है ये vector a का x x component है axi और ये vector a का y component है ayj तो आप ज़र गोर करें बेटा ax और ay पे ये axi है ये ayj है तो ये आपस में कितना angle बना रहे है 90 degree ax और ay का देखें आपस में तो इसलिए axi और ayj को हम rectangular components केंगे क्योंकि ये आपस में 90 degree का angle बना रहे है तो बेटा आपको rectangular components कब होंगे जब angle 90 degree होगा और component का होगा कि किसी खास direction में उस vector की effective value और इस अमल को vector को दो इससों में तक्सीम करने के अमल को क्या कहेंगे resolution of a vector तो बेटा इसको फर्जी नाम देनें जी हम ये vector की tail है O head को P का इसको M का नाम दे लेते हैं आपकी book में दिये हूँ M और ये है N ठीक है अब आपको याद है हमने parallel shifting vector की पड़ी हुई है parallel shifting आती है ना बेटा आपको तो ज़रा गोर से देखिएगा कि parallel shifting से अब क्या अमराद है ज़रा गोर करें अगर ये A Y है ना इस line को यूँ मिला देते हैं ये आ गया जी अगर ये vector A Y J है ना तो ये भी A Y J होगा A Y J कैब ठीक है तो मैंने क्या किया इस vector A Y को parallel shift करके यूँ कर दिया क्यों ऐसा क्यों किया है ताकि ये head to tail rule बन जाए तो ये दो method तो आपको लिखने का पता चलीगा ना इसलिए मैं इसको दूसरे को आप मिटा देता हूँ क्योंकि आपको समझाव मैंने दिये ठीक है इधर से भी मिटा देता कि आप confused ना होगे तो A X I A Y J vector A के दो components इस vector को आपने parallel shift कर दिया इधर तो ये एक बंगी हमारे पास triangle बेटा O P M तो इस triangle को अब हमने solve करना है दरा गोर कीजेगा अच्छा गोर कीजेए किसी चीज़ को रटा ना मारा करें आप लोग अगर हमने A Y को parallel shift किया है तो A X को नहीं parallel shift कर सकते अब इसी A X को आप इधर लें तो ये एक और triangle बंगेगी यानि के दो triangle है फिर ये angle जो ये angle होगा वही वाला ये angle होगा alternate angle सेम होते हैं लेकिन वाब आपको उस confusion में नहीं डालूँगा जिस तरह आपकी book में है उसी तरह चलेंगे ताकि आपको simple method से समझ आदे अब ये देखना है ये वेक्टर ay को में शिफ्ट किया है बाराल आपने इसी पर गोर करना है बताया मैंने ये है कि आपने रटा नहीं मारना ये समझ के चलना है कि इस वेक्टर ax को ऊपर शिफ्ट कर देंगे ना जब आप तो ये भी एक new triangle बंगेगी head to tail rule के दरी अब हमने जोड़ दिये ये वेक्टर ax, axi, ayj उसकी tail head और ये आगए resultant वेक्टर तो अब वेक्टर कैसे होगा वेटा ज़रा देखें op is equal to om पहला वेक्टर om पहला वेक्टर और mp plus mp ये दूसरा वेक्टर आजएगा ठीक है? तो अब op किसके equal है? ज़रा गोर करें op किसके equal है? वेक्टर a के इदर a के उपर arrow लाजमी डालना ही है बचे गलती करते हैं बेटा क्योंकि जब आप text book देखते हैं तो इस a को उसने bold किया हुआ है मोटा किया हुआ है तो ये भी वेक्टर को जाहिर करने का साइन है तो o m की value के है? a x i cap plus m p के value के है? a y j cap तो बटा दरा गोर की देगा a vector अब ये magnitude और साथ में unit vector है जो के direction को जाहर करता है magnitude और direction इसको हम ऐसे भी लिख सकते है a x vector plus a y को उपर arrow का sign तो बटा ये हमारे पास vector आजएगा इसका मतलब के है? घोर करें अगर आपने arrow डालने है ना तो i cap और j cap नहीं लिखना अगर arrow नहीं डालना तो साथ में i और j आएगा क्योंकिंकर magnitude और direction मिलके vector बनाते हैं तो या इस तरह लिखे रहने दें या इस तरह कर लें इधर arrow लाजमी डालने है टेक्स बुक में इसको bold किया हुए तो बटा ये आगा हमारे पास vector इसका मतलब है ये a x ये a y head to tear rule के जरीए जमा करेंगे तो ये resultant vector आजएगा a तो ये तो बटा हमने basic चीज़ों को पढ़ा है जरा आप इसको न घोर से note करने फिर हम आगे चलते हैं शाबश जी बटा अभी हमने diagram को समझा और definition ने सारी पल ली न अब जरा आएं अभी हमने इसका x component निकालना है vector का फिर y component फिर magnitude और direction तो मैंने सोचा जरा उस तरफ जाने से पहले न कुछ बचों को ये याद नहीं होता तो ये आपने rough अमल पे न साइड पे book की साइड पे note कर लेना है ये topic का हिसा नहीं है लेकिन सिर्फ आपको remember करवाने के लिए ये sign theta, cos theta और tan theta ये सिर्फ याद करने के लिए ये trick है ये sentence हमने अपनी तरफ से बनाया है some people have curly brown hair पुछ लों के बाल गुंग रहा ले होते हैं ना curly throw proper brushing ठीक है some people have curly brown hair throw proper brushing अगरा इसका मतलब क्या है आपने पूरे sentence का पहला पहला लफज उठा लेना है s का मतलब क्या है sign theta अब उसके बाद क्या रहा है perpendicular perpendicular का मतलब क्या है perpendicular अमूद high partiness वित्र को हम कहते हैं तो जो बचे उर्दू मिडियम से छोड़ी क्लासे पढ़के आते हैं उनकी इसानी के लिए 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 इसलिए सिर्फ उर्दू में लिखा ताके उन बचों को भी समझ आ दे ठीक है जो बचे उर्दू मिडियम पढ़ते हैं उकू अक तो यह वही चीज़ है बारहल हम क्योंके अब FSC में English मिडियम पढ़ेंगे ना सारा तो वह सारा मैंने आपको English में बता है लेकिन यह उन बचों की सानी के लिए जो उर्दू मिडियम में है जो उर्दू मिडियम से मेटर C से मतलब कया है CAUSICA CoSICA किसके एकॉल है Base over Hyperpicuous आप लोग नए याद रखने हैं यह किसके एकॉल होते हैं क्योंकि अब हम नेक्स पढ़ेंगे ना वह से रिएक्स कंपोनेंट है direction وغیرہ तो आपको ये sign cos 10 याद होने चाहिए अब आगे चलते हैं अब पहले इसको note करने हैं अपनी book पे ठीक है जी बेटा तो अभी हमने definitions और diagram को समझा और मैंने आपको trick की भी बताई के sign theta cos theta और 10 theta को याद करने का तरीका कार के है अब हम उसी trick को apply करेंगे ये मैंने आपकी सहूलत के लिए साइड पर लिक भी दी है sign theta cos theta और 10 theta के फार्मूले अब जरा गोर करें हमारे पास triangle कौन सी थी OPM तो बेटा इसी triangle को उठा के मैंने अलग बना दी है जरा गोर करें ये हमारे पास base है ये perpendicular है और ये high party देस है ये triangle मैंने असल में यहीं से उठा के बनाई है ठीक है अब आप जरा गोर करें हमने x component निकालना है और उसके बाद निकालना y component बेटा इसमें बड़े ही तोज़ों से सुनने वाली बात है कुछ बचे रटा मार लेते हैं x component को निकालने के लिए cos theta यूज होगा और y component को निकालने के लिए sin theta हलाकि ये रट है तो ठीक लेकि रटा रटा ही है इसको समझें हमने निकालना x component फिलाला आप ये देन में रखें बाकी सारी चुदों को छोड़ दें ये vector है ना डायाग्रामा आपकी बुक में बनी है ये vector है अब इसका x component कौन सा ये वाला ये तो y component है ना अब इसको हम क्या कहते हैं triangle के मताबिक वो side पे लिखा भी हुए ये आगी आपकी base क्योंकि heading है x component रटे को दारा छोड़ें भी base है तो base हमने find out करनी है triangle के मताबिक base हमने निकालनी है अब ये x component है ये किसका component है ये आया कहा से है ये इस vector का है इसका मतलब high partiness भी involved है तो हमें कोई ऐसा फार्मूला चाहिए जिसमें base भी आती हो और high partiness का जिकर भी आता हो concept है ना ये तो base और high partiness किस फार्मूले में आता है जी देखें ये sin cos tan तो base और high partiness किस में आता है cos theta में तो बिल्कुल आप सही समझें तो cos theta ही use करेंगे बेटा तो क्या लिखेंगे जी हम जी बेटा आपका फार्मूला आजएगा cos theta is equal to base over high partiness तो बेटा तरह गोर कीजेगा cos theta आप किसके equal लिखेंगे हम cos theta is equal to base के है आपकी O M O M base है और high partiness के है O P तो किसके equal आजएगा जी cos theta is equal to O M किसके equal है अब ज़रा गोर कीजेगा मैं इदर बता दू ये हमने x component की magnitude निकाल नी है बेटा magnitude यानि कि हमने unit vector का जिकर नी करना क्योंकि वो तो direction को दाहिर करता था सिर्फ magnitude तो आप देखे O M किसके equal है A X I के हम सिर्फ A X use करेंगे सिर्फ magnitude तो O M की जगा पे A X नीख सकते है A X O P किसके equal है vector A के न तो vector नी डालना सिर्फ उसकी magnitude ले ली है A के equal है तो क्या आदेगा X component A X is equal to A divided राइधर जाके multiply होजएगा A X is equal to A cos theta तो ये आगया जी आपके पास final formula X component का A X is equal to A cos theta इसको आप याद कर लेजएगा बेटा ये numerical में भी use होंगे फार्मले अगले chapter में भी chapter 2 में chapter 3 में भी इनका जिकर आएगा तो X component निकला है अब आए जी Y component की तरफ अब Y component हमने इसको parallel shift किया था आपको याद है अब ये है आपका Y component A Y J इसको हम क्या कहते हैं वो triangle में देखें perpendicular और ये A Y किसका component था आपको याद है वेक्टर A का तो हमने ऐसा फार्मला ढूंडना है जिसमें perpendicular का जिकर आता हो और high partiness का तो ज़रा देखें वो कौन सा है perpendicular और high partiness वो sin theta है तो बिल्कुल आप सही समझे है तो इसमें sin theta ही use होगा sin theta is equal to यानि कि ये अपनी मर्जी नहीं है कि मैंने कौन सा फार्मला यूज करना है ये मेरी मर्जी नहीं है आपकी मर्जी नहीं है हमने requirement देखनी है कौन सी है Y component निकलेगा ही इससे ये Y component रहा A Y perpendicular ये component है किसका इस vector A का तो perpendicular और high partiness जिस फार्मूली में आते है वो लगा दे सिंपल सा फार्मूला है तो क्या जाएगा sin theta perpendicular over high partiness तो बेटा क्या लिखेंगे sin theta is equal to perpendicular किसके equal है M P M P high partiness O P ये मैंने अलग भी बनाई हूँ ये वैसे तो sin theta is equal to M P किसके equal है M P A Y J के हमने सिर्फ क्या लेना magnitude direction नहीं देनी तो क्या लिखेंगे A Y और O P vector A के सिर्फ magnitude लेनी है A के तो A divided और जाकर multiply हो जाएगा तो क्या लिखेंगे A Y is equal to A sin theta लें जी एक्स component भी आ गया और Y component भी इसके फार्मूले आपने याद रफने हैं बेटा आपको पता है A X किसके एक्वल है A X is equal to A cos theta और A Y is equal to A sin theta तो बेटा अब हम चलते हैं जी इसकी magnitude कैसे आनी है लेकिन उससे पहले ला ये एक definition आप लोग नोट करें पहले हमने क्या किये पहले हमने किसी vector के दो components की हैं यानि कि हमने एक vector से उसके दो component achieve किये तो उस अमल को कहते हैं रेसूलूशन अब है उसका उलट अब हमने components को लेना है और vector को achieve करना है यानि कि आप समय रहे हैं पहले हमने vector के components किये किसी एक vector को दो हिस्षों में तक्सीम करना इस अमल को क्या करते हैं resolution of a vector और दो हिस्षों से एक definition था process by which a vector एक ऐसा अमल जिसके दिए एक vector can be obtained हासल कर सकते हैं from its rectangular components तो एक vector को हासल करना है हमने किस अमल से उसके component से तो बैटा उसको heading मैंने दी है magnitude तो triangle है हमारे पास OPM जिसको मैंने एक अलग साइड पे बनाया है OPM ठीक है तो याद रिखिएगा magnitude निकाने के लिए न हम pathogras theorem यूज़ करेंगे इसको pathogorian theorem भी कुछ लोग पढ़ते हैं जिसको उर्दू में मसला फीसा गोरस कहते हैं कुछ बचे तो बारहल pathogras theorem मसला फीसा गोरस magnitude के लिए high partiness का is equal to base का स्केर प्लस perpendicular का स्केर जिसको उर्दू वाले बचे पढ़ते हैं वितर का स्केर is equal to काईदा का स्केर प्लस अमूद का स्केर तो ये वो ही है मैंने उर्दू में बताया ताके बचों बारहल जो इंग्लिश में याद करना चाहते हैं कुछ हमने लिखना तो इंग्लिश में है अब जरा गोर करें high partiness का स्केर is equal to base का स्केर प्लस perpendicular का स्केर इस फार्मूले को pathogras theorem कहते हैं बेटा अब high partiness किसके equal है जरा गोर करें op के तो क्या लिखेंगे op का स्केर प्लस base किसके equal है om के om का स्केर प्लस perpendicular mp का स्केर अब op किसकी value है op किसके equal है आपको याद है ना op vector a के सिर्फ magnitude लेनी है a का स्केर is equal to om सिर्फ magnitude a x का स्केर mp a y का स्केर तो स्केर खतम करने के लिए taking under root on both sides तो इदर से स्केर under root से cancel हो जगा a is equal to क्या जगा a x का स्केर प्लस a y का स्केर होल का under root तो ये बटा आप लोग याद करने मैगनिचूड का फार्मूला क्या निकल आया a is equal to a x का स्केर प्लस a y का स्केर होल का अंडरूट ये तो है मेगनीचूड का फार्मूला आप लोग इसको याद कर लें काइनली अब जरा आगे गोर कीज़ेगा बटा मैंने नोट के अंदर लिखा जी मेगनीचूड विल आलवेज भी पॉजिटिव बचे याद रखेंगे मेगनीचूड हमेशा पॉजिटिव नंबर ही होगी कभी भी नेगिटिव नहीं होगी मेगनीचूड विल आलवेज पॉजिटिव ये आप लोग नोट कर लें अब ये जो हमने फार्मूला पढ़ा है ने एक्स का स्केर प्लस एवाई का स्केर ये है 2D में क्योंकि हमने 2D में सोल्ट किया है अगर 3D स्पेस वेक्टर हो तो A is equal to AX का स्केर प्लस AY का स्केर प्लस AZ का स्केर होल का अंडर रूट तो ये 3D का फार्मूला है आप लोग नोट करने अब डिरेक्शन की तरफ चलते हैं बेटा तो जी बेटा डिरेक्शन को कैसे अचीव करना है जी तरह गोर करें डिरेक्शन के लिए न हम 10 थीटा का फार्मूला यूज करेंगे 10 थीटा is equal to आपको पता है ये लिखा भी हुआ है perpendicular over base तो इस triangle के मताभी देखें perpendicular के हमारे पास ये base, perpendicular और हाईपार्टिनेस तो perpendicular किसके equal है MP के और base किसके equal है OM के तो MP over OM अब MP की value के है बेटा AY और OM की value के है AX तो क्या जाएगा 10 थीटा is equal to AY over AX तो 10 इदर आके क्या है 10 inverse तो थीटा is equal to 10 inverse AY over AX तो ये बेटा फार्मूला है वेक्टर की direction का आप लोग इसको भी note करने शाबश तो जी बेटा topic हमारा complete हो चुका है कुछ MC कूज मैंने सोचा एंड पे discuss करने एक दो मिनट ज़रा तोजो कीजेगा अगर paper में MC कूज आजए न maximum number of components of a vector किसी एक vector के maximum component कितने होंगे तो बेटा उसका answer है infinite लातदाद अगर paper में MC कूज आजए maximum number of rectangular component अगर सिर्फ component लिखा है तो infinite है अगर आजए rectangular components बास समझें तो of a plane vector अब मैंने इदर जान बूच के डैश डाला है plane vector अगर आजए किसी plane vector के rectangular components कितने हैं तो आपने लगाने दो आपको पता ने AX और AY plane में और अगर इदर plane की जगा पर आजए maximum number of rectangular component of a space vector space vector का मतलब है 3D तो उसके फिर तीन component होंगे AX, AY और AZ तो यह तीन MC कूज मैंने करवा दी है next MC कूज देखें दी अगर paper में आजए at what angle AX is equal to AY कि वो कौन सा angle है जिस पर AX और AY आपस में बराबर होंगे ठीक है इदर मैं लिख देता हूँ none of these तो आप बताएं कि किस angle पे X component और Y component equal होंगे तो आपके जहन में आप angle ना निकालने बैठ जाएगा इसमें none of these आएगा क्यों वला क्योंकि आपने गोर नहीं किया ये arrow का sign डाला हुए तो vector तो आपस में equal नहीं होते बेटा X component और Y component के vectors आपस में equal कभी नहीं होंगे उनकी magnitude equal होगी आप बास समयरें इस हाँ इसके साथ अगर mode का sign डालाना है magnitude का जिकर की है कि आप ऐसा angle बताएं जिस पर X component और Y component की magnitude equal होगी तो फिर इधर मैं लिख देता हूँ जी हाँ जी all of these अब बताएं कौन सा option होगा ये ना आपकी आपकी exercise का आटमा short question भी है 2.8 short question अब जरा बच्चे जरा बात गोर से सुनिएगा ये इंट्री टेस के लिहाज से भी काफी important MCQs है ये MDCAT के अंदर भी आपकी paper में आया हुआ है अब आप बताएं किस एंगल पे X component और Y component equal होंगे तो बेटा ज्यादा तर बचों का आंसर होता है 45 degree क्योंकि 2.8 short question में भी ये लिखा हुआ है यानि कि AX is equal to A cos theta और AY is equal to A sin theta तो बेटा 45 degree ऐसा एंगल है sin 45 और cos 45 आंसर सेम आएगा बच्चे ज़्यादा दर इसको टीक कर देते हैं लेकिन MDCAT में आपको बता थुदा सा घुमाता भी है वो बेटा sin 135 ये 45 degree है X axis के लिहाँ से अगर आप दूसरे quadrant में चले जाएं दूसरे quadrant में बात समझते हैं न यानि के ये दूसरा quadrant है मिसाल अब ये 90 degree और अगर ये एंगल भी तो 45 हो सकते हैं अब ये 90 प्लस 45 कितना हो जगा 135 तो sin 135 और cos 135 का आंसर भी सेम होगा ये बात आप ने जेन में रखनी है अगर वो कह दे के वेक्टर है आपका तीसरे quadrant में अब वो बात देखें ये एंगल 45 degree है अब देखें 90 और 90 180 प्लस 45 225 sin 225 और cos 225 भी आंसर सेम देगा प्लस माइनस को नहीं आप ने देखना क्योंकि हम सिर्व मेगनिचूड की बात कर रहे हैं वेल्यू सेम आएंगी अच्छा अगर आपका वेक्टर हो जी 4th quadrant में क्योंकि मुझे 2.8 में आंसर दिया हुए ना short question में उसने 1st quadrant के लिहाज से है 45 जब वेक्टर पहले quadrant में होगा अच्छा आप देखें 90 90 180 प्लस 90 कितना हाज़ेगा 180 180 और 90 270 180 180 और 90 कितना हाज़ेगा 270 प्लस 45 तो यह बेटा हाज़ेगा 315 तो A, B, C, D यह चारों एंगल वो हैं जिस पर sign और course के answer सेम आएंगे तो यह all of these है हाँ अगर आपके option में यह 135, 225, 315 ना हो यानि कि 45 हो और option दिया हो 30 degree, 60 degree और 90 फिर 45 यह आएगा यह special case है जो मैंने values लिकी है ना अगर यह answer ना हो उसके लावा कोई हो तो और कोई भी angle ऐसा नहीं है ठीक है अगर यह चारों option ही दुरूस्त है तो all of these आएगा तो बेटा आप लोग यह option note करने तो हमने कोशिश कर रहे है कि चीज को थोड़ा सा detail में पढ़े जो लोग कहते हैं लेक्चर सार शोट बनाया करें बिटा वो घलत है क्योंकर अगर एक एक चीज को समझेना तो दो चार मिनिट आपको ऊपर भी time देना पड़ता है तो कोई हर्ज नहीं है अपना बहुता ख्यार रखें लेक्चर को बार बार सुनें ताकि आपको मजीद अच्छा तरीके से प्रैक्टिस हो सके अगर ये लेक्चर अच्छा लगा तो अपने दोसों के साथ भी शेयर करें और फीड़ बैक देना ना भूलेगा कमेंट सेक्शन में अपना बहुत सा क्यार रखेंगा मुबश्यर अहमद को इजाज़त दें अल्ला आफीस